शारीरिक शिक्षा के छात्रों के साथ आज का हमारा जो टॉपिक है, आज हम पढ़ेंगे प्रिंसिपल्स ऑफ स्पोर्ट ट्रेनिंग क्या है। सबसे पहले हम बात करते हैं meaning of स्पोर्ट ट्रेनिंग, क्रीड़ा प्रशिक्षण का अर्थ क्या है। खेल प्रशिक्षण में बहुत ही अति आवश्यक और महत्वपूर्ण माने जाने वाला है कि वैसे तो सभी विषयों में बिना प्रशिक्षण की उन्नति नहीं की जा सकती, परंतु खेल का संबंध इसका अलग ही महत्व माना जाता है। समय समय पर खिलाड़ियों को उनके कोचों के द्वारा व्यवस्था की जा रही है कि प्राचीन काल में भी विभिन्न खेलों का आयोजन के लिए उस समय खिलाड़ियों को खेल से पहले प्रशिक्षण दिया जाता था और जिसे पाकर खिलाड़ी एक विशेष भावनाओं को का जन्म देते थे, एक विशेष भावनाओं से खेल को खेलते थे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि खेल भावना का विकास तथा उसका आत्मविश्वास के साथ खेलों में तत्पर रहते थे और खेलों की भावना के भीतर कोच जो प्रशिक्षक होते हैं उसका प्रशिक्षण का उपरांत विकसित विकास विकसित करते थे। यदि किसी भी व्यक्ति को खेल प्रशिक्षण के बिना खेल में उतार दिया जाए और वह पूर्ण योगदान नहीं दे पाएगा। भाई कहने की यह बात है, किसी भी प्लेयर्स को बिना प्रशिक्षण के, बिना कोच की प्रैक्टिस के अंडर में या किसी भी सीनियर खिलाड़ी की देख रेख में प्रैक्टिस नहीं करता है, वो अपने तरीके से प्रैक्टिस करता है तो वो खेल कॉम्पिटिशन प्रतियोगिता में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सकता। और अच्छा प्रदर्शन करने के लिए उससे बेहतर होगा कि उसे खिलाड़ियों के जो प्रशिक्षक खेल शिक्षक हैं, सीनियर खिलाड़ी हैं, इंटरनेशनल सीनियर खिलाड़ी हैं, उन्हें अपने गेम से संबंधित जित एक दूसरे के साथ अपना संबंध स्थापित करना होगा, कम्युनिकेशन स्किल सुधार करना होगा, सबसे ज़रूरी है। इस प्रकार प्रशिक्षण देने के लिए कोचों की व्यवस्था की गई है और जिस प्रकार जो प्रशिक्षक होते हैं, हमारे जो कोचेज होते हैं, हमारे जो सीनियर प्लेयर्स होते हैं या सर physical education जो टीचर होते हैं, उनके अंदर हमें प्रैक्टिस वगैरह करेंगे तो बेटर रहेगा। इसलिए खेल प्रशिक्षण एक बहुत ही महत्वपूर्ण होता है खिलाड़ियों के लिए। तो मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे जो खिलाड़ी, जो खेल से संबंधित जो खिलाड़ी हैं, उनके लिए आज का टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। खेल प्रशिक्षण का अर्थ क्या है, इसके बारे में डिस्कस किसी भी व्यक्ति के द्वारा किए गए कार्य में या उसकी विधि गतिविधि के लिए जो प्रशिक्षण के माध्यम से उसमें सुधार किया जाए वह खेल प्रशिक्षण है। भाई सीधी सिंपल सी बात है, किसी भी व्यक्ति खिलाड़ी को उसकी स्पोर्ट्स टेक्निक या उसके प्रशिक्षण के दौरान दी जाने वाली जो टेक्निक होती है उनके अकॉर्डिंग सुधार किया जाए, उसके प्रशिक्षण में सुधार किया जाए, उसमें बेहतर प्रदर्शन किया जाए तो उसे sports training कहते हैं। और उसे प्रशिक्षण के दौरान आगे अग्रसर बढ़ने वाले खिलाड़ियों को एक विशेष प्रशिक्षण का मुहैया कराया जाता है, जिससे हम खिलाड़ियों को एक प्रदर्शन में, में सुधार किया जा सकता है। तो मेरे प्यारे साथियों, सबसे इम्पोर्टेंट बात यही है कि आज का जो में लाभदायक के रूप में जाना जाता है और अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे कि इसके खेल प्रशिक्षण की डेफिनेशन ऑफ स्पोर्ट ट्रेनिंग क्या है, खेल प्रशिक्षण की परिभाषा क्या है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। खेल प्रशिक्षण के द्वारा अनेक विद्वानों ने अपनी अपनी राय अलग अलग परिभाषा दी गई है, जिसमें एक विशिष्ट प्रकार के व्यक्तियों के द्वारा जो परिभाषा का अध्ययन किया गया है उसे समझना आसान हो जाता है। हम इसके बारे में उल्लेख करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं शारीरिक शिक्षा एक अभिन्न अंग है, स्पोर्ट ट्रेनिंग है। स्पोर्ट ट्रेनिंग में हम बात करेंगे, विशेष रूप से उल्लेख किया गया है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि खेल प्रशिक्षण है उसके डेफिनेशन क्या क्या है। सबसे पहले बात करते हैं हर के अनुसार खेल प्रशिक्षण का विकास की वह प्रक्रिया है जिस पर वैज्ञानिक सिद्धांतों का प्रभाव है और उसके साथ ही सिद्धांतों द्वारा संचालित की जाती हैं और इनके माध्यम से खिलाड़ियों में शारीरिक क्षमता, दक्षता तथा प्रेरणा योजना आती है। जिसे हम बात करते हैं कि मार्टिन के अनुसार खेल प्रशिक्षण एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें नियोजित तथा नियंत्रित रूप में जटिल कार्य करने तथा योग्यता योग्यता और व्यवहार में परिवर्तन किया जा सकता है तथा अन्य तरीके में परिवर्तन करके हम हम परिवर्तन कर सकते हैं। उपरोक्त परिभाषा उपरोक्त परिभाषाओं के अनुसार कहा जा सकता है कि खेल प्रशिक्षण खिलाड़ियों के द्वारा उसके बेहतर प्रदर्शन करने के लिए ही स्पोर्ट्स ट्रेनिंग दी जाती है। खेल प्रशिक्षण के माध्यम से ही जो खिलाड़ी हैं अपना बेहतर परिणाम घोषित कर सकते हैं, बेहतर परिणाम में प्रदर्शन कर सकते हैं। हम sports training करते हैं, खेल प्रशिक्षण करते हैं, उसका उद्देश्य क्या है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। खेल प्रदर्शन हम कितने प्रकार से मानसिक प्रशिक्षण कर देते हैं, कौशल का विकास का प्रदर्शन करते हैं, तकनीकी विकास का प्रदर्शन विकास करते हैं तथा शारीरिक तंदुरुस्ती का विकास करते हैं तथा व्यक्तित्व का विकास करते हैं। जैसे खेल प्रशिक्षण है, स्पोर्ट ट्रेनिंग के दौरान बच्चों हम किस प्रकार का विकास करते हैं। सबसे पहले हम बात बात करते हैं कि उनका मानसिक विकास करते हैं। मानसिक विकास का संबंध है हमारा कि वर्तमान में खेलों के के अस्तित्व का प्रतियोगिता के आधार पर माना जाता है। आज सभी प्रकार के खेलों को प्रतियोगिता के रूप में पेश किया जा सकता है तथा सबसे महत्वपूर्ण माना वर्तमान में खेलों का अस्तित्व के साथ साथ जो sports training के दौरान खेल प्रदर्शन करने वाले जो मानसिक विकास बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इससे खिलाड़ियों के द्वारा किया गया प्रदर्शन बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो जो जिन साथियों का मानसिक रूप से स्वस्थ रहते हैं वह स्वास्थ्य के संबंधी अपने कौशलों को सीख लेते हैं तथा उससे खेल के प्रति एक विशेष रुचि विद्यमान रहती है और मानसिक रूप से विकास किया जा सकता है। और अंत में हम कह सकते हैं, यह इसमें किसी न बाहरी प्रदर्शन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है और आंतरिक रूप से भी अपने आप को सुदृढ़ किया जा सकता है। यह प्रदर्शन के को विशेष रूप से प्रभावित करने वाला तत्व माना जाता है। खेल प्रशिक्षण के दौरान खिलाड़ियों के बौद्धिक स्तर स्तर का विकास होता है और वह शीघ्र ही अपने अंदर विभिन्न प्रकार के खेल कौशलों का विकास करते हैं और इस प्रकार खेलों के प्रशिक्षण न केवल शारीरिक खिलाड़ियों को सुधार किया जा सकता है, बल्कि उन खिलाड़ियों का मानसिक रूप से भी विकास किया जा सकता है। खेल कौशल एवं तकनीक का विकास, कौशल एवं तकनीकी विकास। आज खेलों को राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेला जा, जाने का कारण है। उनमें कौशल के विशेष रूप से जाना जाता है, जिससे खिलाड़ियों के द्वारा खेलों में आज बहुत ही उपयोगी माना जाता है और अपने खेलों को सुचारू रूप से चलाया जा सकता है तथा प्रत्येक खेल के कुछ अपने मूलभूत कौशल होते हैं। इन कौशलों के आधार पर खेल में पूर्णतः होती है और कौशल का विकास खिलाड़ियों के द्वारा प्रदर्शन किया जाता है। देखिए, मेरे स्पोर्ट training के माध्यम से एक बात होती है कौशल एवं टेक्निक का जो विकास डेवलपमेंट की हम बात करते हैं खेल प्रशिक्षण में, इसमें बताया गया कि आज का राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलों में बेहतर प्रदर्शन करने के लिए जिन खिलाड़ियों को प्रशिक्षण के माध्यम से तैयार किया जाता है, सबसे पहले उनके जो भ्रातृत्व भाईचारा स्थापित किया जाता है, उसे प्रदर्शन किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि टेक्निक का विकास किस प्रकार, डेवलपमेंट ऑफ टेक्निक किस प्रकार किया जाता है, स्पोर्ट training एवं तकनीक का विकास किस प्रकार एक खिलाड़ी को समझा सकते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य माना जाता है। खेलों के माध्यम से आज निश्चय रूप से यह बड़ा है खिलाड़ियों को उन तक पहुंचाना, उनको सिखा, उनको खेल के संबंधित जानकारी प्रदान करना, ये सब बातें खिलाड़ी के विकास तथा उनसे किस प्रकार के टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं, किस प्रकार तकनीकी का प्रयोग करते हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे जो शारीरिक शिक्षा के छात्र हैं, जो साथी हैं, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक टॉपिक हमारा स्पोर्ट training है। खिलाड़ियों को विशेष रूप से विद्यमान तथा निश्चित रूप अनेक तकनीकों को अपनाया जाता है और तकनीकों के प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष के संबंध में खिलाड़ियों का अनुभव लगाया जाता है। जैसे जैसे खिलाड़ी अनुभव करते हैं वैसे वैसे तकनीक का विकास भी हो जाता है। मेरे प्यारे साथियों, अगला जो पॉइंट हमारा बहुत ही शारीरिक पुष्टि and physical fitness and wellness and healthy के बारे में बताया, फिजिकल फिटनेस के बारे में बताया। स्पोर्ट training के दौरान, खेल प्रशिक्षण के दौरान एक खिलाड़ी को उसे यह बताया जाता है कि विभिन्न प्रकार के जो तरीके होते हैं, किस प्रकार से उनमें तकनीक का विकास किया जा सकता है। तथा मेरे प्यारे साथियों, आज का जो विशेष रूप से यदि हम बात करते हैं तो बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है और उनमें कौशलों को अपना कर उसमें कौशलों को अपना कर यह विकास करना अत्यंत आवश्यक माना जाता है कि नेक्स्ट हम बात करते हैं व्यक्तिगत जो विकास है, इंडिविजुअल्स डेवलपमेंट है। खेल प्रशिक्षण के दौरान व्यक्ति के सर्वांगीण विकास पर जोर दिया जाता है, सभी प्रकार का विकास उस पर जोर दिया जाता है, शारीरिक रूप से फिट रखा जाता है जिससे कि उसके प्रदर्शन में सुधार हो सके। उसी प्रकार दूसरी ओर ये प्रदर्शन किया जाता है कि व्यक्तिगत विकास मानसिक रूप से खिलाड़ियों को प्रतिस्पर्धा, कंपटीशन भावना को विकास के साथ साथ किया जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि फिजिकल जो training है, sports training है, उसमें इंडिविजुअल्स डेवलपमेंट बहुत ही महत्वपूर्ण है और व्यक्तिगत जो विकास है, खेल को खेल की भावनाओं से खेलना चाहिए और बिना प्रशिक्षण के खिलाड़ियों को खेल में उतारना से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो अपना बेहतर प्रदर्शन नहीं कर सकते। तो sports training में हमने सीखा, आज हमने क्या sports training क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है और इस इसके द्वारा कौन कौन से इसकी चार जो टेक्नोलॉजी हैं और उद्देश्य क्या है, इसके बारे में डिस्कस किया है।
छोटा भी देखो छोटा होगा।